Hello everyone and welcome back to the channel. आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो कि है classification of sources of funds. अब फंड्स को हम कैसे कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं, सोर्सेज ऑफ फंड्स को हम कैसे कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला आ जाता है हमारे पास on the basis of period. Period की बात करें तो पैसा हमें शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए, मीडियम टर्म के लिए भी चाहिए और लंबे समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए भी पैसा चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है on the basis of ownership. Ownership की बात करें तो पैसा कहाँ कहाँ से रेज किया जा सकता है, हम ऑनर्स फंड्स का भी यूज़ कर सकते हैं और बोरोड फंड्स का भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें on the basis of sources of generation. अब पैसा कहाँ कहाँ से जनरेट किया जा सकता है, इंटरनली भी हम फंड्स को जनरेट करते हैं और एक्सटर्नली मतलब बाहर से भी हम पैसों को रेज करते हैं। अब एक एक करके डिटेल में जान लेते हैं होता क्या है। सबसे पहले बात करते हैं हम लॉन्ग टर्म फंड्स की। Long term funds, long term funds, चलो पहले हम लॉन्ग टर्म नहीं, पहले शॉर्ट टर्म से स्टार्ट करते हैं। Short term finance, short term funds. अब शॉर्ट टर्म के लिए पैसा चाहिए हमें। शॉर्ट टर्म मतलब डे टू डे ऑपरेशंस के लिए पैसा चाहिए। डे टू डे ऑपरेशंस में क्या आ जाता है हमारे पास, हमें डेली वेजेस भी पे करनी होती है, हर महीने सैलरी भी पे करनी है, बिल भी पे करना है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल, वाटर बिल, बहुत सारे छोटे मोटे खर्चे आ जाते हैं। इन छोटे मोटे खर्चों के लिए हमें क्या चाहिए होता है, short term finance. Short term finance की बात करें, वो पैसा जो हमें कम से कम एक साल के लिए चाहिए, वो पैसा जो हमें कम से कम लेस देन वन ईयर, एक साल के लिए पैसा चाहिए। और किस लिए चाहिए, used for meeting short term needs of the business. छोटी मोटी नीड्स, छोटे मोटे खर्चों के लिए पैसा चाहिए, उसे क्या बोला जाता है, short term finance. Such as investment in working capital, जैसे कि रॉ मटेरियल परचेज करना है, वेजेस देना है, सैलरीज देना है, रेंट देना। तो मिनिमम, कम से कम मिनिमम दो महीने भी हो सकते हैं, चार महीने भी हो सकते हैं, छः महीने भी हो सकते हैं, but up to one year. अगर एक साल तक की बात करें तो उसे क्या बोला जाता है, short term finance. Clear. Next आ जाते हैं हम, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है मीडियम टर्म। अब एक साल के लिए पैसा चाहिए तो किस में आ जाएगा, शॉर्ट टर्म में आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मीडियम टर्म की, तो it is used for the modernisation. अब ऐसा तो नहीं है सिर्फ डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए पैसा चाहिए, अब आपको बिजनेस को मॉडर्नाइज भी करना है, चलाना भी है, आगे बढ़ाना भी है, उसके लिए आपको पैसों की रिक्वायरमेंट है। तो it is used for modernisation and expansion of business. अब ये पैसा कितने सालों के लिए रेस कर सकते हो, एक साल से ज़्यादा, क्योंकि अप टू वन ईयर हमने कहाँ क्लासीफाई किया, शॉर्ट टर्म में, और एक साल से ज़्यादा और कम से कम पाँच साल के लिए, for a period of one to five years. एक साल से ज़्यादा और पाँच साल तक के लिए अगर आपको पैसा चाहिए तो हम उसकी क्लासिफिकेशन किस में कर देते हैं, मीडियम टर्म फाइनेंस। अब ये पैसा कहाँ से रेस कर सकते हो, You can use debenture, financial institutions, commercial banks, public deposits etcetera. ये क्या होता है, हम आगे इस टॉपिक को, एक एक टॉपिक को डिटेल में समझेंगे आने वाले लेक्चर्स में। आप देखोगे, आप देखोगे डिबेंचर्स क्या होते हैं, कमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं, पब्लिक डिपॉजिट्स क्या होते हैं, कैसे कैसे आप इनसे पैसा रेज कर सकते हो, फाइनेंस कैसे अरेंज कर सकते हो। तो मीडियम टर्म की बात करें, मीडियम टर्म में क्या क्यों चाहिए पैसा हमें? बिजनेस को मॉडर्नाइज करने के लिए और एक्सपैंड करने के लिए। और इसका टाइम पीरियड क्या आ जाता है? One to five years. Clear? Next हम आ जाते हैं, अब लॉन्ग टर्म की बात करते हैं। शॉर्ट टर्म से स्टार्ट स्टार्ट किया, मीडियम टर्म पर पहुंचे, अब हम बात करेंगे लॉन्ग टर्म फाइनेंस की। लॉन्ग टर्म मतलब अब पैसा हमें एक से पाँच साल की क्लासिफिकेशन हमने किस में कर ली? मीडियम टर्म में कर ली। अब हमें पैसा चाहिए लंबे समय के लिए। लंबे समय कौन सा हो गया? मिनिमम फाइव ईयर्स। मिनिमम मतलब कम से कम पाँच साल और पाँच साल से ज़्यादा भी हो सकते हैं। फाइव ईयर्स बोल सकते हो, टेन ईयर्स बोल सकते हो, ट्वेंटी ईयर्स बोल सकते हो, थर्टी ईयर्स बोल सकते हो। It means जब पाँच साल से ज़्यादा आपको पैसा चाहिए तो हम उसकी क्लासिफिकेशन किस में करते हैं? Long term finance. इसको और क्या बोला जाता है? Fixed capital. It refers to funds raised for a long period, minimum five years, and it is used. अब ये पैसा क्यों चाहिए? For investment in fixed assets. Fixed assets आप लोगों को पता होगा फिक्स्ड एसेट्स क्या होती है, जो हमें फ्यूचर में बेनिफिट्स देने वाली होती है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, ह्यूज अमाउंट इन्वॉल्व होता है, एक बार इन्वेस्ट कर दिया, you can not take your decision back. तो यहाँ पर सोच समझ कर डिसीजन लेना होता है because it is required for the permanent needs of the business. अब यहाँ पर जो भी फिक्स्ड एसेट्स आप परचेज करोगे परमानेंटली आपके बिजनेस में रहती हैं, फ्यूचर में बेनिफिट्स देती हैं, लंबे समय की इन्वेस्टमेंट है, इसलिए इसे क्लासिफिकेशन किया है more than five years. Usually long term finance is raised from, अब पैसा लॉन्ग टर्म फाइनेंस को रेज करना है तो किन किन सोर्सेज का यूज किया जाता है? You can raise it from share holders, debenture holders, financial institutions, retained earnings etcetera. अब इन सबको भी हम डिटेल में एक एक करके स्टडी करेंगे आने वाले लेक्चर्स में। अब हम नेक्स्ट क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, पहले रिवाइज कर लेते हैं। लॉन्ग टर्म की बात करें, लॉन्ग टर्म मतलब, लॉन्ग टर्म की बात करें तो मोर देन फाइव ईयर्स, मतलब फाइव टू टेन भी हो सकता है, ट्वेंटी भी हो सकता है, थर्टी भी हो सकता है। ओके, और मीडियम टर्म की बात करें तो मीडियम टर्म पैसा कितने सालों के लिए चाहिए? One to five years. Short term की बात करें तो शॉर्ट टर्म में पैसा कितने टाइम पीरियड के लिए चाहिए? अप टू वन ईयर। याद रखना है, शॉर्ट से स्टार्ट करना है। शॉर्ट एक बार दोबारा लिख लेते हैं, शॉर्ट, मीडियम, लॉन्ग। शॉर्ट मतलब अप टू वन ईयर, मीडियम मतलब वन टू फाइव ईयर्स, और लॉन्ग की बात करें मोर देन More than 5 years. ठीक है, 1 मार्क में आपका एमसीक्यू बनता है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो अप टू 1 ईयर, मीडियम टर्म की बात करें 1 टू 5 ईयर्स और लॉन्ग टर्म की बात करें तो मोर देन 5 ईयर्स। चलो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हमारे पास आ जाती है on the basis of ownership. अब ऑनरशिप की बात करें, हमारे पास दो टाइप के फंड्स आ जाते हैं। First is owners funds and second is borrowed funds. Owners fund, owner मतलब मालिक, मालिक मतलब अपनी सेविंग्स, अपना पैसा जब बिजनेस में लगाया जाता है उसे क्या बोला जाता है? Owners funds. It is the amount of capital contribution contributed by owner. पैसा कौन लाएगा? या तो ऑनर इटसेल्फ पैसा लेकर आएगा, दूसरा अगर आप पार्टनरशिप में हो तो पैसा आप पार्टनर्स को ला रहे हो तो पार्टनर्स भी अपना पैसा लेकर आएँगे साथ में, और थर्ड is share holders. अगर आप कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में हो तो उस केस में पैसा कहाँ से अरेंज किया जाएगा? इन्वेस्टर्स पैसा लगाते हैं जिसे बोला जाता है share holders. Issue of shares and retained earnings are the two important sources of company finance. अगर कंपनी, पर्टिकुलर कंपनी फाइनेंस की बात करें तो कंपनी पैसा कहाँ से रेस करती है? या तो शेयर्स इशू करेगी, शेयर्स इशू करके भी पैसा किसका होता है? हमारा खुद का होता है। इन्वेस्टर्स क्या करते हैं? हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। या फिर रिटेन्ड अर्निंग्स, रिटेन्ड अर्निंग्स क्या होता है? पास्ट सेविंग्स, जो कंपनी पहले कमाती है उसको सेव करके रख लेती है। जैसे हम अर्न करते हैं, हमारा सोर्स ऑफ अर्निंग होता है, तो कुछ हम एक्सपेंड कर देते हैं, कुछ हम क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। उन सेविंग्स को हम क्या करते हैं, फिर री इन्वेस्ट करते हैं। इस री इन्वेस्टमेंट को क्या बोला जाता है? Retained earnings. क्लियर? तो ऑनर्स फंड कौन से फंड्स हो गए? जो पैसा ऑनर्स खुद लगाते हैं अपने बिजनेस में उसे क्या बोला जाता है? Owners funds. नेक्स्ट फीचर्स देख लेते हैं। ऑनर्स फंड के फीचर्स क्या होते हैं। सबसे पहले it is risk capital. Risk capital क्यों बोला जाता है? क्योंकि ऑनर्स क्या कर रहे हैं, बिजनेस में अपना पैसा लगा रहे हैं, और it is a permanent source. Permanent, एक बार पैसा लगेगा, बिजनेसमैन कभी भी अपने बिजनेस से पैसा वापस नहीं निकालता। All the risk with regards to enterprise lies on the shoulders of the owners and hence their capital bears all the risk. जितना पैसा बिजनेस में लगा होगा सारा का सारा रिस्क किसका होगा? बिजनेसमैन का होगा। Next, it is a permanent source of capital to the business. It is a permanent source, one time investment है, एक बार बिजनेसमैन पैसा लगाता है उसके बाद उस पैसों को बिजनेस से कभी भी वापस नहीं निकालता। नेक्स्ट, नो सिक्योरिटीज रिक्वायर्ड। जब बाहर से पैसा रेज किया जाता है तो उस केस में हमें क्या करना पड़ता है, कोई ना कोई सिक्योरिटी मोर्टगेज करनी पड़ती है, गिरवी रखनी पड़ती है। But in case of owners fund, अपना पैसा बिजनेस में लगा रहे हो तो उस केस में कोई सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट नहीं है। Next, it provides the right to manage and control the business. अब पैसा हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, बिजनेस हम चला रहे हैं, तो हमारे हाथ में बिजनेस का कंट्रोल भी आ जाता है। We have to manage the business also.
नेक्स्ट बात करते हैं बोरोड फंड्स। बोरो करना मतलब बाहर से पैसा रेज करना। अब बिजनेसमैन एक तो पैसा अपनी सेविंग्स लगाएगा, जहाँ सेविंग्स खत्म हो जाएगी उसके बाद वो किस तरफ जाता है, बाहर, बाहर से पैसा रेज करता है, that is borrowed funds. It refers to funds raised through loans और बोरोइंग्स। जब हम पैसा बाहर से रेज करते हैं या लोन्स का यूज़ करते हैं या डिफरेंट अदर बोरोइंग्स का यूज़ करते हैं, उसे क्या बोला जाता है, borrowed funds. It may be from debenture holders और from public deposits, financial institutions, commercial banks. There are various sources जहाँ से हम पैसा रेज कर सकते हैं। इन सोर्सेज को आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमने on the basis of ownership क्या पढ़ा, first is owners fund, second is borrowed funds. Borrowed funds के फीचर्स भी जान लेते हैं। It is raised for a fixed period. अब बाहर से पैसा रेज करोगे तो जनरली जहाँ से भी बोरो किया जाता है आपको फिक्स टर्म के लिए पैसा देता है, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल। और साथ के साथ आपको क्या करना पड़ता है, इन पैसों को रीपे भी करना है, प्लस आपसे इंटरेस्ट भी चार्ज किया जाएगा। बट ऑनर्स फंड की बात करें, वहाँ पर ना तो पैसों को रीपे करना है और ना ही आपको कोई इंटरेस्ट पे करना है। Next, fixed interest rate to be paid even if there is loss. अब कंपनी चाहे प्रॉफिट कमा रही है चाहे लॉस कमा रही है, that doesn't matter, जहाँ से पैसा लिया है उसको पैसा वापस करना ज़रूरी है और हर मंथ आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो बाहर से पैसा रेज करना मतलब आपके ऊपर फिक्स्ड ऑब्लिगेशन आ गई है, आपको पैसे भी वापस करने हैं और आपको इंटरेस्ट भी वापस करना है। Next is charge on assets. Charge on assets की बात करें, that is आपको कोई ना कोई सिक्योरिटी अपने बिजनेस की कोई ना कोई एसेट को गिरवी रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऑनर्स फंड्स की बात करें वहाँ तो खुद का पैसा है तो हमें कुछ भी गिरवी नहीं रखना, बट बोरोड फंड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको चार्ज क्रिएट करना पड़ेगा एसेट्स के ऊपर, that means आपको कोई ना कोई एसेट्स को एज अ सिक्योरिटी गिरवी रखना पड़ेगा। Next, no sharing of control in management. Management में कोई कंट्रोल शेयर नहीं होता, डाइल्यूशन ऑफ कंट्रोल नहीं होता, मतलब आप यहाँ पर पैसा कहाँ से रेज कर रहे हो, बाहर से, और जो भी आपको पैसा देगा उसको सिर्फ अपने पैसों से मतलब है, आप बिजनेस में क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो उसको फर्क नहीं पड़ता। बट ऑनर्स फंड की बात करें, वहाँ पर जितने भी शेयर होल्डर्स आएंगे उनके साथ आपको अपने मैनेजमेंट का कंट्रोल शेयर करना पड़ेगा। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करते हैं on the basis of generation. Generation की बात करें तो first is internal source. Internal source, जो भी पैसा हम इंटरनली रेज करते हैं, जो भी पैसा ऑनर्स खुद लगाते हैं, इंटरनली जो पैसा रेज किया जाता है उसे क्या बोला जाता है, internal source. It refers to the funds that are generated within the organisation. जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही पैसा यूज किया जाता है बिजनेस में, उसे क्या बोला जाता है, इंटरनल सोर्स। अब कौन कौन से सोर्सेज आ जाते हैं, first is equity shares. Equity shares कौन से फंड्स आ जाते हैं, ऑनर्स फंड्स आ जाते हैं, खुद का पैसा होता है। Disposing of surplus stock, sometimes ऐसा होता है हमारे पास सरप्लस स्टॉक पड़ा होता है तो हम क्या करते हैं, उस स्टॉक को सेल करके भी पैसों की अरेंजमेंट करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है रिटेन्ड अर्निंग्स। रिटेन्ड अर्निंग्स आपको बताया हमारी पास्ट अर्निंग्स जो होती है उसे क्या बोला जाता है, रिटेन्ड अर्निंग्स। उन्हीं पास्ट अर्निंग्स को हम क्या करते हैं, बिजनेस में री इन्वेस्ट करते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है एक्सटर्नल सोर्सेज। एक्सटर्नल सोर्सेज मतलब जो पैसा बाहर से रेस किया जाएगा, जिसे आप बोरोड फंड्स भी बोल देते हो। It refers to those funds that are raised outside the business. Business के बाहर से जो पैसा रेज किया जाता है उसे क्या बोला जाता है? External sources. अब बाहर से पैसा रेज करना, for example issue of debentures, bank loans, public deposit, बहुत सारे सोर्सेज आ जाते हैं। अब इन सब सोर्सेज को हम डिटेल में जानेंगे आने वाले लेक्चर्स में। होप आपको लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। समझ में आया तो do like, share and comment also. Thank you very much. Meet you in the next lecture. Bye bye.